नमस्कार साथियों, welcome to apni university. दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, अभी आपका एग्ज़ाम EMRS जो एकलव्य रेजिडेंशियल मॉडल स्कूल है उसके लिए जो वैकेंसी आ रखी है, जो पहली बार इतनी बड़ी वैकेंसी आई है, उसकी डेट घोषित हो चुकी है। पहले लग रहा था कि ये वायरल हो रही है, लेकिन ऑलमोस्ट जो है वो एग्ज़ाम की डेट सही है और अपना एग्ज़ाम जो EMRS का होना है वो दिसंबर के लास्ट महीने में होगा, मतलब लास्ट अंतिम सप्ताह में हम मान के चल रहे होगा और तेईस तेईस जो सत्रह अठारह डेट आई है उसमें होगा। तो अभी हमें ये करना है कि हमारे पास ऑलमोस्ट हम ये माने कि पचास दिन है, ये हम मान के चल सकते हैं कि फिफ्टी डेज है। तो पचास दिन की रणनीति क्या होनी चाहिए, दो माह की रणनीति क्या होनी चाहिए, इसके ऊपर हम बात करने वाले हैं। साथ में चूंकि मैं ज्योग्राफी में हूँ assistant professor, तो मैं ज्योग्राफी का भी assistant professor और फ़र्स्ट ग्रेड की जो है क्लासेस भी ले रहा हूँ। तो जब ये वैकेंसी आई थी तो बहुत सारे स्टूडेंट तब से मुझे मैसेज कर रहे हैं कि सर EMRS के नोट्स कब मिलेंगे, नोट्स कब मिलेंगे। तो उसके लिए भी मैं सबसे पहले थोड़ी सी बात करूंगा, उसके बाद में हम कंप्लीट सिलेबस को देखेंगे कि किस प्रकार आप क्रिस्प के रूप में पचास दिन की रणनीति के साथ आगे बढ़ सकते हैं। और बहुत शॉर्ट कम शब्दों में मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या आपको करना है। बाकी आप जो सीरियस स्टूडेंट है वो पहले से ही कर रहे हैं, और जो अब नए स्टूडेंट है या साथ में कुछ जो पहले assistant professor की तैयारी कर रहे हैं, चूँकि उनके लिए गोल्डन चांस है, या जो पहले से ही RS की तैयारी कर रहे थे या अदर एग्जाम की तैयारी कर रहे थे, जिनका थोड़ा सा हिंदी इंग्लिश ठीक है, थोड़ा सा उनका जीके ठीक है, थोड़ी सी रीजनिंग ठीक है, तो उनके लिए गोल्डन चांस है। क्योंकि सब्जेक्ट में तो आप कर ही रहे हो, जो नेट की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आपका कोई सा भी सब्जेक्ट हो, चाहे आप नेट की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप assistant professor की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए गोल्डन चांस है। थोड़ी सी दिशा मोड़ के आप इसका एग्जाम को तैयारी आपकी हो चुकी है, नेट की कर ली तैयारी तो आपकी EMRS की तैयारी होगी, सब्जेक्ट आपका तैयार हो गया। अगर एपी की तैयारी कर रहे हैं तो आपका सब्जेक्ट तैयार है, तो आसानी से आप इसमें जो है अच्छे से जो है सेलेक्ट हो सकते हैं। बहुत गोल्डन चांस है। पैटर्न क्या रहेगा एग्जाम का, जो नवोदय विद्यालय होते हैं, जो केंद्रीय विद्यालय होते हैं, जो DSSB बोर्ड के एग्जाम होते हैं, ऑलमोस्ट वही सिलेबस रहना है, वही सिलेबस ऑलमोस्ट है, वही एग्जाम का पैटर्न रहना है। तो सबसे पहले आपको मैं कहूँगा कि ये करना है कि आप NVS, KVS और DSSB बोर्ड जो है इनके पुराने पेपर आप पढ़ लीजिए, प्रीवियस ईयर के पेपर पढ़ लीजिए और उसके अकॉर्डिंग, उस अप्रोच के अकॉर्डिंग आप आगे बढ़ सकते हैं। ये सबसे ज़रूरी है, ये करना ही है। अगर ये आपने NVS, KVS के एग्जाम के प्रीवियस ईयर के एग्जाम के आपने PYQs नहीं निकालेंगे तो आपकी दिशा सही नहीं हो पाएगी, आपकी अप्रोच EMRS के अकॉर्डिंग आपकी नहीं हो पाएगी। तो सबसे पहले ये कीजिएगा, बाकी हम आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं कि क्या करना है और सिलेबस को भी देखेंगे। तो ज्योग्राफी के विद्यार्थी है उनके लिए मैं कहना चाहूँगा कि मैं कल एक वीडियो लेकर आ रहा हूँ आपको, उसके बारे में इसके बताऊँगा कि EMRS जो वैकेंसी है अपनी, इसकी ज्योग्राफी के कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स आपको मिलने वाले हैं। ठीक है, ये नोट्स कैसे मिलेंगे, क्या मिलेंगे, इसके लिए हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे जाएंगे, वहाँ पर मेरा टेलीग्राम चैनल है, वो भी ज्वाइन कर लीजिए, उसके ऊपर भी आ जाएगा। और साथ में हमने Google form भरवाया, जो ये नोट्स मंगवाना चाहते हैं ज्योग्राफी के कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स, वो एक Google form भरना है, उसमें पेमेंट का और सारा ऑप्शन, सारी डिटेल दी हुई है, उसमें आप क्लिक करेंगे तो आपको सारी डिटेल जानकारी वहाँ पर मिल जाएगी। और कल इसके बारे में मैं छोटा पाँच मिनट का एक वीडियो भी लेकर आ जाऊँगा, क्योंकि कल डिटेल के बारे में, इसके बारे में मैं डिटेल से आपको बताऊँगा। Geography with Suraj sir Telegram channel आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर जो भी हैंड रिटन नोट्स आपको EMRS ज्योग्राफी के मिलने वाले हैं, पूरी डिटेल, पूरे जो लिंक वगैरह सारे आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे। टेलीग्राम चैनल है ज्योग्राफी विद सूरज सर, यहाँ पर सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। बाकी जो है लोग ऐप डाउनलोड भी कर सकते हैं, ऐप पर भी जो है अपना EMRS के मैंने सारी क्लासेस वीडियोज़ भी ली है, वो भी रिकॉर्डेड वीडियो क्लासेस आपको मिल जाएगी। चलिए हम मेन टॉपिक पर आते हैं, मुद्दे पर आते हैं। मुद्दा ये है कि अपना जो पीजीटी जो EMRS PGT का टेस्ट है, इसमें देखो क्या क्या करना है आपको मोटा मोटा थोड़ा सा, चूंकि अब देखो समय हमारे पास बहुत कम है, किताबों में हमें नहीं फंसना है, दो चीज़ें केवल करनी है। नंबर वन है कि बेसिक किताबें आपको पढ़नी है, बेसिक थ्योरीज, बेसिक चीज़ें देखनी है, किस किस की हम टॉपिक वाइज बात कर लेते हैं फटाफट। तो यहाँ के आपके सामने देखो ये सिलेबस है, पीजीटी की मैं बात कर रहा हूँ, EMRS PGT exam की, जिसमें 130 मार्क्स का आपका ये 130 मार्क्स का आपका ये पेपर होगा, जिसमें जो part one, part second, third and four ये सब के लिए कॉमन है। और ये जो सिक्स है, पार्ट सिक्स जो सब लैंग्वेज का, वो भी सबके लिए कॉमन है, राइट। एक पार्ट बचता है पार्ट फाइव, जो कि डोमेन सब्जेक्ट का, जो भी आपका इंटरेस्ट सब्जेक्ट है जिसमें आपने पीजी कर रखा है, वो आप इसमें सबका अलग अलग है, ठीक है। तो ज्योग्राफी का जो विद्यार्थी हैं उनके लिए मैं कहना चाहूँगा कि ज्योग्राफी के डिटेल्ड सिलेबस के ऊपर मैंने चर्चा कर रखी है, तो EMRS geography Suraj sir search करना तो आपको उसका वीडियो मिल जाएगा। सिलेबस वाइज मैंने पूरा टू द पॉइंट बता रखा है कि किस टॉपिक में आपको क्या क्या कैसे कैसे पढ़ना है, वो सारा आपको मिल जाएगा। अभी मैं कंप्लीट सिलेबस के ऊपर बात नहीं करूंगा, ठीक है। अभी हम पेपर वन की और इसके बारे में हम बात करेंगे कि जो पहले का सेगमेंट है ये कैसे आपको करना है। देखो सबसे पहले है जनरल अवेयरनेस। अगर मैं जनरल अवेयरनेस की बात करूँ तो जनरल अवेयरनेस मुझे लगता नहीं है कि अब आप जो है पचास दिन में बहुत अच्छा कर लेंगे, ठीक है। मेरा ये मानना है कि जो टॉपिक दिए गए हैं, जो आपने सिलेबस आपके हाथ में होगा, केवल मैं टॉपिक के ऊपर बात करूंगा, सिलेबस की बात नहीं करूंगा, ठीक है। इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन टेन आएंगे और टोटल मार्क्स टेन हो गए। तो जनरल थ्योरी जो आपने पहले पढ़ रखी है, आपका पूर्व ज्ञान सबसे अधिक यहाँ पे काम आएगा। अब आप केवल जीके को लेकर बैठ जाएंगे तो उसका बहुत बड़ा फायदा नहीं होने वाला है। अगर आपको लगता है कि आपके पास कोई क्रिप्स नोट्स हैं तो वो आप अपने लेवल पर कर लीजिए, बाकी इसके ऊपर बहुत अधिक फोकस करने की आवश्यकता नहीं है। कुछ क्वेश्चन कॉमन होंगे, आप कॉमन सेंस से कर देंगे, और कुछ एक दो छूटेंगे तो इतने बड़े लेवल सिलेबस को हम लेकर नहीं बैठ सकते। दूसरा है रीजनिंग एबिलिटी, इसका रोल बहुत बड़ा है, जीके से इसका रोल बहुत बड़ा है, टाइम जीके से इसमें कम लगेगा। क्यों? क्योंकि इसके जो है बीस क्वेश्चंस आएंगे, बीस मार्क्स का इसका योगदान है। अब दोस्तों करना क्या है कि जो रीजनिंग एबिलिटी का सिलेबस है उस सिलेबस को पकड़ो अच्छे से, कॉमन किताब ले लो कोई भी हल्की सी जो सामान्य रीजनिंग है जिसमें, उसके अकॉर्डिंग उस सिलेबस को फटाफट प्रैक्टिस कर लो। बहुत बड़ा रोल है, प्रैक्टिस करने पर आप 20 में से 20 मार्क्स भी ला सकते हैं, 20 में से 18-19 तो आराम से लाए जा सकते हैं। केवल प्रैक्टिस का खेल है, टाइम आपके पास है, आराम से कम से कम रोज एक डेढ़ घंटा दो घंटा आप रीजनिंग को दे सकते हैं। खूब आपके पास जो है टाइम, अगर इस पर, इस रणनीति से चलेंगे एक दो घंटा आप रीजनिंग की प्रैक्टिस करेंगे तो आराम से आपका हो जाएगा, ठीक है। 50 दिन में तो खूब अच्छी रीजनिंग आपकी डेवलप हो जाएगी। केवल प्रैक्टिस है, बहुत आसान है, बहुत हार्ड नहीं है, बहुत आसान है, मैं ये कह रहा हूँ, प्रैक्टिस का खेल है। इसलिए जीके को आप ज़्यादा नहीं सुधार सकते हैं, लेकिन रीजनिंग में जीके जीके सा जीके की जो क्षतिपूर्ति ना वो यहाँ पे आसानी से आप कर सकते हैं, ये बेस्ट है। दूसरा है आईसीटी, नॉलेज ऑफ आईसीटी। देखो इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, मुझे लगता है कि लूसेंट की और कंप्यूटर से संबंधित कोई नई किताब आईसीटी की आती है पतली सी, वो पढ़ लीजिए, ठीक है। जो टॉपिक इसमें दे रखे हैं आईसीटी के, वो टॉपिक वहां से जाकर आप देख लीजिए, और बस उसके अलावा और कुछ नहीं पढ़ना है। केवल इसमें मुझे लगता है कि रोजाना केवल आईसीटी को आधा घंटा पढ़ेंगे, आधा पैंतालीस मिनट, मतलब पैंतालीस मिनट, आधा घंटा, एक घंटा आप पढ़ेंगे तो आपका ये सेक्शन नॉलेज ऑफ आईसीटी वाला बहुत शानदार टॉप लेवल का हो जाएगा। आगे कोई भी वैकेंसी आएगी उसमें भी आपके हंड्रेड परसेंट काम आएगा, इस बात का आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद में देखो टीचिंग एप्टीट्यूड है, तो टीचिंग एप्टीट्यूड आप टीचर की तैयारी आपने काफ़ी एग्जाम में कर रखी होगी पहले से ही। जो टीचिंग एप्टीट्यूड का बेसिक सिलेबस है उसको फटाफट देख लीजिए, ठीक है। बहुत आसान है, कॉमन सेंस वाले क्वेश्चन आएंगे वैसे भी कर लेंगे, लेकिन मोटी मोटी जो थ्योरीज है, मोटे मोटे जो सिलेबस है उसको आप कर लीजिए, बस उससे काम चल जाएगा, ठीक है। तो इसमें पढ़ना क्या है वो नहीं बताऊंगा, वो आपको अपने लेवल पर ही देखना है कि क्या करना है इस पर, ठीक है। अब ये जो चार टॉपिक हैं, चार सेक्शन है स्टार्टिंग के, ये कितने मार्क्स के हो गए अपने, बीस, चालीस और पचास मार्क्स के हैं। ये पचास मार्क्स केवल मुझे लगता है कि दो से ढाई घंटे आप पढ़ेंगे, मैक्सिमम ढाई घंटे पढ़ेंगे तो पचास मार्क्स आपका आराम से शानदार सिलेबस कवर हो जाएगा, शानदार मार्क्स भी आ सकते हैं। हार्ड नहीं है, आसान है। कहते हैं कि असंभव वही है जिसको आपने किया नहीं है, जिसके लिए आपने चलना शुरू नहीं किया वही आपके लिए असंभव है। तो आराम से कर सकते हैं, डरना नहीं है। बहुत सारे लोग देखकर घबरा जाते हैं कि ये कैसे होगा, ठीक है। अब जो बड़ा सेगमेंट है सत्तर नंबर का, वो क्या है अपना सब्जेक्ट है। अब सब्जेक्ट में आपको मुझे लगता है कि केवल दो चीज़ें करनी है, कोई किताब नहीं पढ़नी है, किताब में फंस जाएंगे, और कोई ऐसी किताब जो आपके सब्जेक्ट की है, जो नोट्स की तरह है, उसको आप पढ़ सकते हैं। तो दो चीज़ें आपको सब्जेक्ट में करनी है, एक तो एनसीईआरटी करनी ही है, इसके अलावा कोई विकल्प नहीं है। एनसीईआरटी के नोट्स मिल जाए तो बेहतर है। मैं जो ज्योग्राफी के नोट्स दूंगा, काफ़ी सारे मैंने चैप्टर उसमें एनसीईआरटी के ऐड किए हैं, लेकिन कंप्लीट नहीं है। और मेरा ये मानना है कि एनसीईआरटी को जितनी ओरिजिनल पढ़ेंगे उतना ही फ़ायदा है। एनसीईआरटी के नोट्स पढ़ने चाहिए, लेकिन कम से कम तब पढ़ने चाहिए जबकि ये एनसीईआरटी आपके कम से कम जो है बीस बार पढ़ी हुई हो, पंद्रह बार पढ़ी हुई हो कम से कम, तब जाके जो है एनसीईआरटी के नोट्स आप पढ़ सकते हैं, तब आपको लाइन लाइन का पता रहेगा। मुझे लगता है कि ओरिजिनल एनसीईआरटी का पढ़ने का भी खूब टाइम है, आज से भी स्टार्ट करेंगे तो भी आराम से आप एनसीईआरटी को ढंग से अच्छे से कवर कर सकते हैं। ओरिजिनल पढ़िएगा, अगर दस बार, पंद्रह बार, बीस बार पढ़ी हुई है तो एनसीईआरटी आप जो है इसके नोट्स पढ़ सकते हैं। इसके अलावा जो है आपको ये करना है, ठीक है। इसके अलावा ओरिजिनल ही पढ़नी है। इसके अलावा आपको क्या करना है, नोट्स, ठीक है, आपका जो डोमेन सब्जेक्ट है उसके अगर नोट्स मिल जाते हैं तो वेल एंड गुड है, टू द पॉइंट मिल जाए तो भी अच्छा है। तो बहुत ज़्यादा किताबों में नहीं उलझना, समय नहीं है। जितना ज़्यादा रिवीजन करेंगे उतना ही अधिक बेनिफिट होगा। रिवीजन तभी होगा जब आप नोट्स या एनसीईआरटी पढ़ेंगे। एनसीईआरटी आसान है, फटाफट कवर कर सकते हो, ये सिलेबस पूरा एनसीईआरटी बेस्ड ही है, तो इस पर आपको काम करना है। उसके बाद में देखो टोटल ये 130 मार्क्स हो रहे हैं, 70 ये, अब पाँच पाँच नंबर की दो सेगमेंट और जोड़े हैं। मुझे लगता है कि पाँच सेगमेंट का पाँच नंबर का एक सेगमेंट है जिसको हम कहते हैं ये एन ई पी 2020, मतलब नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 है। केवल पाँच नंबर का ऐड किया है, इसको आप मुझे लगता है कि चार घंटे में शानदार तैयार कर सकते हो। कितना भी अच्छा आप तैयार, अच्छी तैयारी करेंगे तो चार घंटे में आसानी से नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को तैयार कर सकते हो। इसकी पीडीएफ गूगल पे जाना, सर्च करना, कहीं मिल जाएगी, मेरे पास है नहीं, अगर होती तो मैं कोशिश करूंगा दो चार दिन में उसको सर्च करके एक शानदार नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 की जो पीडीएफ है बनाकर उसको मैं शेयर कर दूंगा। Geography with Suraj sir Telegram अभी मैंने दिखाया था, उसके ऊपर मैं शेयर कर दूंगा, राइट। तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पाँच नंबर की है, सारे के सारे क्वेश्चन सही कर सकते हो, बहुत आसान है, तो छोड़ना नहीं है, पांच नंबर की है। इसके अलावा देखो जो एक्सपे, एक्सपेरिमेंटल एक्टिविटी है, ठीक है, ये एक्टिविटी बेस्ड पेडागोजी, तो पेडागोजी के जो क्वेश्चंस हैं ये केस स्टडी बेस्ड आएंगे। थोड़ी सी पेडागोजी की मूल मूल चीज़ें देख लेना, वो ज़्यादा डेप्थ में जाने की आवश्यकता नहीं है, कॉमन सेंस वाला आएंगे, आसानी से कर पाएंगे। लेकिन थोड़ी सी पेडागोजी की बेसिक चीज़ें आप देख लेना, बेसिक थीम, बेसिक चीज़ें, बेसिक कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। ये भी आराम से दो दिन में तैयार की जा सकती है, दो तीन दिन चार दिन मान लीजिए, अभी हमारे पास पचास दिन पड़े हैं, आराम से आप कर पाएंगे, राइट। तो ये चीज़ें हैं, आपको डोमेन सब्जेक्ट में ये करना है, राइट। तो ये आसानी से कर सकते हैं। अब बचा अपना 20 मार्क्स का जो सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, इसको हम छोड़ नहीं सकते, वो क्या है, अपना लैंग्वेज है। ये 20 मार्क्स का अपना क्या है, लैंग्वेज है। अब लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश दोनों है, केवल क्वालिफाई करना है, 40% मार्क्स आपको लाने हैं। 20 नंबर का है तो इसमें आपको 40% मार्क्स लाने हैं। अगर ये नहीं लाएंगे तो आपका ये सिलेबस जो है, ये ऊपर वाला डोमेन सब्जेक्ट वाला और बाकी पार्ट भी आपका चेक नहीं किया जाएगा। तो आपको करना क्या है, बहुत बेसिक किताब जो ग्रामर की इंग्लिश की आती है, चाहे कोई सी भी उठा लो, कोई सी भी उठा लो, बेसिक सबसे महत्वपूर्ण यही रहेगा कि कोई इलेवन ट्वेल्थ में अगर ग्रामर की किताब चल रही है तो वो उठाना सबसे बेस्ट रहेगा। एनसीईआरटी की कोई बोर्ड की किताब आ रही है तो वो बेस्ट रहेगा। प्लस साथ में क्या है, यहाँ पर हिंदी है तो हिंदी की भी कोई ग्रामर की किताब जो जो इसका सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग वो पढ़ डालो, बहुत आसानी से आप 40% यहाँ क्वालिफाई क्वालिफाइंग मार्क्स आप आसानी से ले पाए ले आ जाएंगे, ठीक है, वो आसानी से कवर हो जाएगा। लेकिन इसको ईजी नहीं लेना है। अगर कई बार क्या है, हम चीज़ों को आसानी से उसको इजी गोइंग ले लेते हैं तो वो हमारे उल्टी पड़ जाती है। कहते हैं ना मारवाड़ी में कि मतलब सामान्य भाषा में उड़ता तीर हो जाता है, तो ऐसा उड़ता तीर नहीं लेना है। इसलिए कॉमन दोनों चीज़ें आपको पढ़ कर जानी है, अच्छा रहेगा। कोई सी भी किताब ले लीजिए, बेस्ट ये रहेगा कि जो टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ में जो किताबें चलती है ग्रामर की वो सबसे बेस्ट रहेगी। वो आपके भाई बंधु, आपके जूनियर, कोई घर परिवार में बच्चे पढ़ रहे होंगे उनसे ही ले लेना, काम चल जाएगा, आसानी से कर पाएंगे। बस इतना सा ही सिलेबस है। 130 मार्क्स के आधार पर ही आपके क्या होंगे, मार्क्स डिसाइड होंगे, राइट। ज्योग्राफी के ये आपकी कंप्लीट रणनीति है, इसके अकॉर्डिंग आप आगे बढ़ सकते हैं। करना आपको है, डिसीजन आपका होगा, तरीका आपका होगा। बस जो चीज़ें मुझे लगता है कि इस तरीके से आप आगे बढ़ सकते हैं। मतलब मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया है कि चीज़ें आसान हैं, कर सकते हो, आसान है, माइंड में इसको बिठाना पड़ेगा, बस इतना सा ही अंतर है। सोच का फ़र्क है कि आप क्या सोचते हैं, चीज़ों को किस दृष्टि से देखते हैं, बस इतना सा अंतर है, राइट। अगर हम बात करें थोड़ी सी ज्योग्राफी की, थोड़ी सी ज्योग्राफी की बात करें, देखो तो ज्योग्राफी का जो सिलेबस है वो आपके सामने है। इसके ऊपर मैंने पूरी चर्चा लगभग कर ली थी। तो इसका जो देखो ये लंबा चौड़ा सिलेबस है, सिलेबस टॉपिक लंबे हैं लेकिन छोटे छोटे हैं, बहुत डेप्थ में नहीं जाना, सरसरी नज़र से ऊपर देखना है, हम बहुत अधिक गहराई में नहीं जाएंगे। तो इस सब के नोट्स जो है मैं अपना ocean, life of the earth, India, physical geography और मतलब सारे इसके नोट्स मैं कोशिश करूंगा कि ऑलमोस्ट मैं कवर कर दूंगा सारा, इससे आपके नोट्स में कवर हो जाएगा, एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा और कम समय में उन नोट्सों से आप अच्छे से आपकी रणनीति तैयारी बहुत अच्छे से आपकी हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें आपको, आप जो पढ़ रहे हैं बेस्ट यही है कि एनसीईआरटी से जितना कवर हो रहा है उतना आप कर लीजिए। 80% आराम से, 70 टू 80% आराम से एनसीईआरटी से कवर हो रहा है। कुछ चीज़ें अलग है वो आपको नोट्स में मिल जाएगी, नोट्स मंगवा लेना, हम आपको भेजेंगे, 2-3 दिन में आपके पास पहुंच जाएंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी चीज़ें दे रखी है, वहाँ से आप जान, जान पाएंगे। उसमें Google form का लिंक दे रखा है, उस, उसको आप खोलिएगा, उसमें एक सामान्य आपको अपना एड्रेस भरना है और उसकी जानकारी उसमें आपको मिल जाएगी। बाकी कल या परसों मैं 5 मिनट का एक वीडियो बनाऊंगा, उसमें भी आपको जानकारी मिल जाएगी। तो आप सभी का आभार। ये, ये है बस इसकी रणनीति। और कुछ विद्यार्थी जो पहले से लगे हुए हैं, मुझे लगता है कि उन्होंने बहुत अच्छे से कर लिया होगा। थोड़ी सी दिशा और अप्रोच आपको सही रखना है। लास्ट में वापस बता रहा हूँ, N V S, K V S, D S S B board के जो पुराने पेपर है वो मार्केट में खूब मिलते हैं, पी वाई क्यू ला के प्रैक्टिस कीजिएगा। बहुत सारे क्वेश्चन टू द पॉइंट वहीं से पड़ जाएंगे, बहुत सारे क्वेश्चन टू द पॉइंट वहीं से उठाकर आपको दे दिए जाएंगे। क्योंकि ये पहली बार हो रहा है तो इसके पुराने पेपर है नहीं EMRS के, तो वो जो पेपर सेटर होंगे, पेपर बनाएंगे, वो N V S, K V S, D S S B board की किताबों से ही बनाएंगे, या उस सिलेबस से, या उनसे पुराने क्वेश्चन जो आए हैं वहीं से देखकर उस अप्रोच से पेपर बनेगा। इसलिए आपके लिए आसान रहेगा। पढ़िएगा, मेहनत करिएगा। 50 दिन है, शानदार जॉब है, रेजिडेंशियल है, शानदार स्कूल है। राजस्थान में भी 6 EMRS के स्कूल खुल चुके हैं, तो आपके लिए ये शानदार मौका है, गोल्डन चांस है। आप सभी का आभार, wish you all the very best. और बाकी जानकारी आप सबको पता है कि अपनी ऐप पर मिल जाएगी, और geography with Suraj sir Telegram channel आप ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर जो भी अपडेट होगा वहाँ पर डाल दिया जाएगा। Thank you, good luck.